कहानी की शुरुआत में ही हम 22 साल की Neerja नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि as a flight attendant job करती है और वो अपनी पेरेंट्स के साथ रहती थी और वो बहुत ही जिंदा दिल लड़की थी। एक दिन Neerja अपनी ड्यूटी के लिए तैयार होने वाली थी और तभी Neerja की माँ Neerja के इस जॉब को लेकर अपना कंसर्न दिखाती है और हम ये देखते हैं कि Neerja एक फ्लाइट अटेंडेंट होने के साथ साथ एक सक्सेसफुल मॉडल भी थी और Neerja की माँ चाहती थी कि Neerja अपनी मॉडलिंग करियर पर ही फोकस करे और अपनी इस फ्लाइट अटेंडेंस की जॉब को छोड़ दे, लेकिन Neerja को अपना ये जॉब पसंद था और इसीलिए वो इसे कंटिन्यू करना चाहती थी। इसके बाद हम देखते हैं कि Neerja अपने पेरेंट्स को गुड बाय कहकर अपने एक फ्रेंड जयदीप के साथ एयरपोर्ट आती है और हम देखते हैं कि जयदीप Neerja को पसंद करता था। इसके बाद हम देखते हैं कि Neerja अपने कुछ कलीग्स के साथ मुंबई से न्यूयॉर्क जाने वाली एक फ्लाइट में उनकी ड्यूटी थी और सब कुछ अच्छा ही जा रहा था। और इसके बाद ये प्लेन कराची में थोड़ी देर रुकती है और इसी दौरान हम देखते हैं कि एक टेररिस्ट ग्रुप इस प्लेन को हाईजैक कर लेती है। दरअसल इस प्लेन के कराची के एयरपोर्ट में लैंड होने से पहले ही वहाँ पर चार terrorist as a security officers के भेस में थे और मौका देखकर ही वो लोग इस प्लेन को हाईजैक कर लेते हैं। और जब भी Neerja और बाकी सारे फ्लाइट अटेंडेंट्स ये रियलाइज करते हैं तभी Neerja कॉकपिट में अलर्ट कर देती है, जिसके बारे में उन टेररिस्ट को पता नहीं चलता है। और इसी अलर्ट के वजह से कॉकपिट में मौजूद तीन अमेरिकन पायलट्स भाग जाते हैं, जिसके वजह से टेररिस्ट बौखला जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं उनमें से एक इंडियन अमेरिकन पैसेंजर को आइडेंटिफाई करके उसे मार डाला जाता है और पाकिस्तानी नेगोशिएटर्स के सामने उसकी बॉडी को फेंक दिया जाता है और ये देखकर सभी हैरान रह जाते हैं। और इसके बाद ही हाईजैकर्स एक रेडियो इंजीनियर की तलाश कर रहे थे और पैसेंजर्स में से इमरान अली नाम के एक रेडियो इंजीनियर मौजूद भी थे, लेकिन Neerja उसे इशारों में खुद की आइडेंटिटी रिवील करने के लिए मना करती है। इसके बाद हाईजैकर्स सारे फ्लाइट अटेंडेंट्स को फ्लाइट में मौजूद सारे पैसेंजर्स की पासपोर्ट्स कलेक्ट करने के लिए कहते हैं। Neerja ये समझ जाती है कि वो लोग इनमें से अमेरिकन पासपोर्ट्स जिनके पास है उन्हें अपना टारगेट बनाने वाली है, इसीलिए Neerja अपने बाकी सारे कलीग्स को ये कहती है कि सारे अमेरिकन पासपोर्ट्स को छुपा दे और वो लोग उन्हें सीट्स के नीचे या फिर डस्टबिन में फेंक देते हैं और इस तरह से वो लोग अमेरिकन पैसेंजर्स की जान बचाने की कोशिश करते हैं। और जब हाईजैकर्स ये देखते हैं कि पासपोर्ट्स में एक भी अमेरिकन पासपोर्ट नहीं है तो वो लोग गुस्से से एक ब्रिटिश पैसेंजर को अपना हॉस्टेज बना लेते हैं, जिसके वजह से नेगोशिएटर्स को पैसेंजर लिस्ट देखकर ये बताना ही पड़ता है कि उनमें इमरान अली नाम के एक रेडियो इंजीनियर है और हाईजैकर्स इमरान अली को इस्तेमाल करके कॉकपिट के रेडियो के थ्रू नेगोशिएशन करना शुरू करते हैं। दूसरी तरफ हाई अथॉरिटीज थोड़ा वक्त बचाने की कोशिश करते हैं। और इसी दौरान हम देखते हैं कि हाईजैकर्स में से जो सबसे यंग हाईजैकर था, वो काफ़ी इम्पल्सिव होता है और पैसेंजर्स के साथ वो बहुत ही बदतमीजी करता है और उन्हें मारने की धमकी देता है। और इन्हीं सब के दौरान हाईजैकर्स के लीडर के साथ इसकी कहासुनी हो जाती है और गुस्से में वो यंग हाईजैकर कॉकपिट में जाता है और अली को शूट कर देता है। इसके बाद देखा जाता है कि हालत बद से बदतर होती जाती है और नेगोशिएटर सारे कंट्रोल लूज कर देते हैं। दूसरी तरफ हम Neerja को देखते हैं जो कि इतना सब कुछ देखकर बहुत डर जाती है। और फ्लैशबैक में हम ये देखते हैं कि 19 साल की उम्र में Neerja की नरेश नाम के एक आदमी के साथ शादी हुई थी, लेकिन नरेश बहुत ही नैरो माइंडेड इंसान था। वो Neerja के घर से कम दहेज आने के वजह से और Neerja को घर के काम काज ठीक तरीके से ना करने के वजह से उसे हमेशा ताने सुनाता रहता था और Neerja उसके सामने ज़्यादा बातचीत करे ये भी उसे पसंद नहीं था। वो Neerja को हमेशा अपने नीचे दबा कर रखना चाहता था और इन्हीं सारी चीज़ों को Neerja को बर्दाश्त करना पड़ता था। पहले तो Neerja नरेश के साथ एडजस्ट करने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन रोज़ रोज़ नरेश के चीखम चिल्ली और झगड़े से वो परेशान हो जाती है और आखिरकार अपने पेरेंट्स के सपोर्ट से Neerja नरेश के साथ अपनी शादी को तोड़ती है और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ती है और डिवोर्स के बाद वो मॉडलिंग को एज अ करियर चूज करती है और साथ ही में एक फ्लाइट अटेंडेंट भी बनती है। लेकिन इसके बाद वो अपने आप को संभालती है और अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का फैसला करती है। फिर Neerja हाईजैकर्स के साथ बहुत ही पोलाइटली बात करती है और वो उन्हें ये समझाने की कोशिश करती है कि पैसेंजर्स के साथ अगर वो थोड़ा अच्छे से बात करेंगे तो वो लोग भी कोऑपरेट करेंगे। और इसके बाद Neerja हाईजैकर्स को समझाकर पैसेंजर्स को पानी पिलाती है और उन्हें खाना भी खिलाती है और पैसेंजर्स को वो संभालती है। इसके बाद हम देखते हैं कि एक वक्त पर Neerja को ये याद आता है कि जयदीप ने Neerja को उसका बर्थडे प्रेजेंट दिया था और दो दिनों के अंदर ही Neerja का बर्थडे था और थोड़ा वक्त निकाल कर Neerja जयदीप के उस गिफ्ट को खोलकर देखती है और उसमें जयदीप का एक लेटर था और साथ में एक कुकी था और जयदीप ने Neerja को ये लिखा था कि वो उसे बहुत पसंद करता है। ये सही वक्त है कि Neerja अपने पास्ट को भुलाकर जयदीप से शादी कर ले और ये लेटर पढ़ के Neerja बहुत खुश होती है और वो उस कुकी को खा लेती है। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि जब Neerja के घर वालों तक और जयदीप तक प्लेन हाईजैक की ये न्यूज़ पहुंचती है तो सभी बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और Neerja के फादर कंटिन्यूअसली अथॉरिटीज़ के साथ कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं इस वक्त क्या सिचुएशन है जानने के लिए और उन्हें जो भी पता चल रहा था वो अपने फैमिली मेम्बर्स को इन्फॉर्म कर रहे थे। Neerja की माँ अपना हौसला नहीं हारती है और उन्हें पूरा यकीन था कि Neerja सही सलामत घर वापस आ जाएगी। इसके बाद ये देखा जाता है कि प्लेन हाईजैक किया गया है, सत्रह घंटे हो चुके थे और इसके बाद प्लेन की सारी पावर्स धीरे-धीरे लूज हो जाती है, जिसके वजह से प्लेन की सारी लाइट्स चली जाती है और Neerja और बाकी सारे अटेंडेंट्स ये सारी बातें हाईजैकर्स को एक्सप्लेन कर सके इससे पहले ही हाईजैकर्स ये समझ लेते हैं कि अथॉरिटीज ने पावर कट कर दिया है और वो लोग जल्द ही अटैक करने वाले हैं और इसीलिए हाईजैकर्स पैनिक करने लगते हैं और वो लोग पैसेंजर्स को शूट करने लगते हैं और इधर-उधर बहुत सारे पैसेंजर्स की मौत हो जाती है। और दूसरी तरफ Neerja प्लेन के इमरजेंसी गेट को खोलने में कामयाब होती है और खुद वहाँ से पहले निकलने की जगह वो पैसेंजर्स की जान बचाकर उन्हें वहाँ से बाहर भेजती है। और आखिरकार वो जब तीनों बच्चों को लेकर बाहर जाने वाली थी तब हाईजैकर्स का लीडर उन बच्चों पर गोलियां चलाता है और Neerja उन तीनों बच्चों को बचाने के लिए खुद आगे आ जाती है और उसे तीन गोलियां लगती है। और इसके बाद वो उन बच्चों को सेफली पहले लैंड करवाती है और आखिर में खुद उस प्लेन से निकलती है। और दूसरी तरफ ये देखा जाता है कि इसके बाद उन हाईजैकर्स पे अटैक होता है और एक-एक करके सभी को मार डाला जाता है। और हम देखते हैं कि Neerja की कंडीशन बहुत ही ख़राब थी और तभी वहाँ पर एम्बुलेंस आ पहुँचती है और Neerja के साथ साथ बाकी सभी घायल लोगों को जल्द से जल्द हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है। और Neerja ने जिन बच्चों की जान बचाया था उनमें से ही एक बच्चे को Neerja अपने पास बुलाती है और वो उस बच्चे को कुछ कहती है। और इसके बाद ये देखा जाता है कि Neerja की डेथ हो गई थी और Neerja की फैमिली जब उसे देखने के लिए आते हैं तभी वही बच्चा Neerja के माँ के पास आता है और Neerja ने उ-, उसे जो कुछ भी कहने के लिए कहा था वो कहता है। और Neerja ने ये कहा था कि उसे रोना पसंद नहीं है और ये सुनकर Neerja की माँ ये तय करती है कि वो बिल्कुल नहीं रोएगी क्योंकि उनकी बेटी ने बहुत ही हिम्मत वाला काम किया है और अपनी ड्यूटी निभाते हुए उसने अपनी जान दी है। और इसीलिए Neerja की पूरी फैमिली, उसके कलीग्स और यहाँ तक कि सारे पैसेंजर्स Neerja के इसी ब्रेवरी के लिए उसे सल्यूट करते हैं। और आखिर में ये देखा जाता है कि Neerja की इसी बहादुरी के लिए उसे अशोका चक्रा से सम्मानित किया जाता है और Neerja की माँ ये अवार्ड लेने के लिए आती है और वो अपनी बेटी की बहादुरी को लेकर बहुत गर्व महसूस करती है। और इसी के साथ ही ये कहानी यहीं पर ही ख़त्म हो जाती है।